नमस्कार दोस्तो स्वागत आपका तो दोस्तो आज बात करने वाले हैं रिजर बैंक ओफ इंडिया के तरफ से जो कि दोस्तो आपने देखा है कि आज एक बैंक को जिसका लाइसेंस दोस्तो रिजर बैंक ओफ इंडिया ने बंद कर दिया है लाइसेंस रद कर दिया है और इस बैंक में जमा करने वाले जितने भी जमा करता थे दोस्तों उनका लगबख पैसा डू भी चुका है ये मान कर चल सकते हैं यानि कि भारत के अंदर ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर आप किसी बैंक में पैसे जमा करते हैं उस बैंक में आपके पैसे सिक्योर हों ऐसा बिल्कुल ये सिक्यूरिटी दो लाग रुपे थी पर मोधी सरकार ने इसको बढ़ा कर पांच लाग कर दिया है यानि कि कुछ ही सालों में दोस्तों आपने देखा है कि काफी ज़्यादा बैंक जो है लोन देने की कंडिशन हो या कोई दूसरी कंडिशन हो या अपने मैनेजमेंट की खाती जिनके मैनेजमेंट अच्छे नहीं होते हैं या दोस्तों ज्यादा लोन देना या बैंकों का पैसा लेकर ऐसे बिजनिसमेन देखे हैं जो कि पैसा लेकर चले जाते हैं और उस जगे भी बैंकों का पैसा डूप जाता है तो ऐसे में अगर किसी बैंक का पैसा डूप में हैं Union Bank में है ICICI Bank में है HDFC Bank में है यह जरूरी नहीं है कि यह Bank Secure है पर दोस्तो Security की Guarantee Maximum Bank में होती है इसलिए Bank में पैसा जमा किया जाता है और Bank पर दोस्तो RBI या बारसरकार की निगरानी भी रहती है अब बात करेंगे दोस्तो अभी जो की एक नई खबर देखने को मिली है जहां पर एक Bank का लाइसेंस इसलिए रध कर दिया क्योंकि Bank के पास Business करने के लिए परियाप्त पैसे नहीं थे अब दोस्तो Bank के पास परियाप्त पैसे नहीं थे क्योंकि दोस्तो हर एक Bank का अपना Management होता है अपना सिस्टम होता है Bank के करमचारी होते है तो सभी को सैलली देनी होती है आखिरकार ये सैलली कहां से निकलती है सबसब बड़ी बात है तो Bank को में दोस्तो हम लोग आप लोग पैसा जमा करते है और उपर से पैसे जमा करने के बाद Bank हमें ब्याज देता है टेस्ट देता है वही दोस्तो वही Bank जब दूसरे लोगों को लोगों पर पैसे देता है वो पैसा अगर Bank का डूब जाए या वो पैसा नहीं मिल पाए तो उस condition में दोस्तो किसी भी Bank की जो स्थिति है काफ़ जादा खराब हो जाती है और ऐसे में जो Bank है दोस्तो वो अपना जो पैसा है या जो लोगों का पैसा है वो अलग-अलग लोन के चकर में दे देते हैं उसके बाद दोस्तो Bank को के पास पैसा नहीं मिलता है यानि कि हमारा पैसा जो हम बैंक में जमा कर रहे हैं उस पैसे को बैंक जो है किसी third person को loan पर देता है loan पर देने के बाद जो interest मिलता है वो interest ही उस bank का पैसा होता है उसी से वो सारे खड़चे अपने निपताता है वही उसकी आई होती है ऐसे में दोस्तों अगर किसी बैंक के साथ कोई दूरगटना घट जाए या बैंक का पैसा डूब जाए दोस्तों तो ऐसे में जो जमा क anti-day जिमा करते है उनका पैसा भी डूबआफ़ा मना जाता है ऐसा ही देखने को मिला है दोस्तों यहाँ पर रिजर बैंक ने साप साप कह दिया है कि यह बैंक का बिजनिस नहीं करेगा बैंक के पास पैसे नहीं है अब जो जितने भी जमा करता है उनको पांच लाग रुपे तक इस बैंक से दिये जाएंगे अब दोस्तों कहने का मतलब यह है अगर आपका एक करोड रुपेया है आपका एक हजार करोड रुपेया है आपके दस लाग है आपके पचास लाग है जितने मरजी पैसे हैं आपके पांच लाग से उपर तो आपको पांच लाग रुपे ही इस बैंक के तरफ से दिये जाएंगे दोस्तों ये पैसी क्यों दिये जाते हैं यहाँ पर बैंकों में जो पैसा जमा होता है उसका भी एक insurance होता है दोस्तों एक संस्ता है DICGC यानिके Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation जिसके तहत बैंकों में जमा करने के बाद जो जमा करता है उनको 5 लाग रुपे तक की security मिल जाती है तो इसी तरह द बिल्कुल भी नहीं है कि किसी बैंक में किसी व्यक्ति ने 10 लाग रुपे जमा कर रखें तो उसको 5 लाग मिलेंगे और एक क्रोड रुपे जमा कर रखें तो उसको 5 लाग रुपे से उपर मिलेंगे बिल्कुल भी नहीं यहाँ पर fix है कि 5 लाग से उपर अगर किसी का जमा यह डिपेंड करता है दोस्तो DICGC के उपर कि कितना पैसा किसको मिलेगा अब बात करेंगे दोस्तो यह बैंक कौन सी है तो बैंक है दोस्तो Decken Urban Corporate Bank करनाटक में श्तित्थी तो आप समझ सकते हो दोस्तो बैंक कहीं पर भी हो आज कल ओनलाइन ट्रांजेक्शन होती है तो हो सकता है इस बैंक की ब्रांचे अलग भी हो पर फिलाल दोस्तो जैसे क्या मैंने आपको बताया करनाटक में Decken Urban Corporate Bank का जो लाइसेंस है और इजर बैंक ने रद कर दिया है तो दोस्तो बैंकों में पैसे जमा करने की सिक्योर्टी सिर्फ और सिर्फ 5 लाग रुपे तक है किसी कंपनी में जमा करते हैं दोस्तो जिससे पहले आपने देखा बहुत सारी स्केम देखने को मिले जिससे कि आपने सारदा गुरुप का देखा वहीं आपने सहारा गुरुप का देखा पीसिल इंडिया लिमिटेट का देखा तो वहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों अभी तक निविश्कों का पैसा नहीं मिला है पर बैंकों में भी वही स्थिति है अगर देखा जाए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद